हेलो स्टूडेंट, नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी का कॉन्सेप्ट क्लासेस के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। और बात करेंगे आज इस सेशन में हम लोग सबसे ज्यादा अभी जो ट्रेंडिंग में वैकेंसी है कॉमर्स के स्टूडेंट्स के लिए, वो वैकेंसी है हमारी राजस्थान में जो ASO की वैकेंसी आई है, असिस्टेंट स्टैटिस्टिकल ऑफिसर, जिसे सहायक सांख्यिकी अधिकारी के नाम से भी जाना जाता है। वैसे तो नोटिफिकेशन आए हुए काफी समय हो गया है, लेकिन क्योंकि जो हमारी ऑडियंस है उनके लिए अभी तक हमने कोई वीडियो नहीं बनाया है और स्टूडेंट को इस वैकेंसी की अवेयरनेस भी नहीं है। स्टूडेंट बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं कि सर इसमें योग्यता क्या है, ये स्टूडेंट्स को पता नहीं है। ये एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन जो है वो स्टूडेंट के मन में चलता है कि सर इसका Syllabus क्या है, इसकी योग्यता क्या है, क्या इसके फॉर्म भर रहे हैं। तो पहले तो मैं आपको बता दूंगा इस फॉर्म इसके भर रहे हैं। तो जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको लगता है कि आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं तो डेफिनेटली आपको इसका फॉर्म तुरंत प्रभाव से भर देना चाहिए। परीक्षा की जो तिथि है वो हालांकि RPSC ने बहुत ज्यादा डिले लेट दी है, 2025 में जो अक्टूबर है वहां पे आपका ये जो एग्जाम है ये होने वाला है। बट यस, आपके पास में टाइम अच्छा खासा है। जीके का पोर्शन वही सब जो आप पढ़ते हो वही है, और साथ में आपका कॉमर्स में इकोनॉमिक्स और स्टेट्स जो है वो इसमें आता है। तो चलिए गाइज, इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे क्या इसका Syllabus है, क्या इसकी योग्यता है, क्या इसकी आयु है, और फॉर्म की जो डेट है वो मैं आपको बता चुका हूं, ऑलरेडी चल ही रही है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सेशन को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बता दूं, अगर आप उदयपुर में रहते हैं, उदयपुर संभाग में कहीं भी रहते हैं, और अगर आप तैयारी करना चाहते हैं फर्स्ट ग्रेड कॉमर्स व्याख्याता की या फिर सहायक सांख्यिकी अधिकारी की, तो इन दोनों के लिए ऑफलाइन बैच स्टार्ट हो रहे हैं। उदयपुर संभाग का यह पहला ऑफलाइन बैच होगा, ध्यान रखिएगा। खास बात क्या है, दोनों ही वैकेंसी में, चाहे फर्स्ट ग्रेड कॉमर्स की बात करूं या ASO की बात करूं, दोनों ही वैकेंसी में जो Eligibility है ना वो एमकॉम चाहिए। कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स की अगर मैं बात करता हूं तो, है ना, यहाँ पे आपके पास में एमकॉम के साथ बीएड होनी चाहिए, और ASO में आपके पास में सिंपल अगर एमकॉम आपने कर रखी है तो आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। ये बात आप विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। तो सभी के लिए स्टूडेंट है, इवन मैं तो फर्स्ट ग्रेड वाले स्टूडेंट को भी कहता हूं कि भैया हमेशा प्लान बी साथ में लेके चलो, एक ऑप्शन लेके चलो, और आपके लिए ये एक ऑप्शन जो है वो दूसरा ASO है, तो साथ साथ में ASO को भी लेके चलो, इसका Syllabus भी तैयार हो रहा है, क्योंकि जीके दोनों में सेम है और जीके का जो पोर्शन है वो दोनों में ही बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ साढ़े चार सौ में से डेढ़ सौ नंबर का आपका जीके आने वाला है, और यहाँ तो सौ नंबर में से मान लो पचास नंबर आपका जीके है और पचास नंबर का आपका स्टेट्स और इकोनॉमिक्स होने वाला है, है ना। तो पूरे उदयपुर संभाग की सबसे सर्वश्रेष्ठ फैकल्टी टीम अब आप इन इन दोनों कोर्सेज के लिए आपके पास में अवेलेबल है। जीके कॉन्सेप्ट एकेडमी जो कि उदयपुर संभाग में पिछले पंद्रह सालों से लगातार जो है वो विद्यार्थियों की से, को सेवाएं दे रहा है और कई सारे सिलेक्शन दे चुका है। तो पूरी कॉन्सेप्ट की टीम साथ में कॉमर्स के लिए जो पूरे इंडिया का सबसे लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म है कॉमर्स का आरपीएससी अड्डा, दोनों मिलकर जो है वो यहाँ पे इस सेशन को ले रहे हैं गाइस। तो डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है ये बैच, आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जो भी स्टूडेंट जुड़ना चाहते हैं जल्दी से जुड़ जाइए, क्योंकि इससे अच्छा मौका आपके पास में नहीं होने वाला है। तो चलिए गाइस, अब बहुत ज्यादा बात नहीं करके मैं सीधा मुद्दे पे आता हूं और आपको लेके जाता हूं कि बेसिकली ये जो वैकेंसी है ये क्या है, किसके बारे में हम बात कर रहे हैं। दो नोटिफिकेशन है जो मैं आपके साथ में डिस्कस करूंगा। ये आप देख सकते हैं, ये 5 अगस्त को नोटिफिकेशन आया था, अभी भी अगस्त ही चल रहा है। तो 5 अगस्त को ये नोटिफिकेशन आया था। नोटिफिकेशन सहायक सांख्यिकी अधिकारी का था, जिसे हम एएसओ का भी नाम जो है वो देते हैं। ओके, और पोस्ट कितनी थी तो आप देख सकते हैं कि टोटल 43 पदों पर ये वैकेंसी आपके सामने जो है वो देखी गई थी। ठीक है, बाकी यहाँ पे आपके शेड्यूल एरिया में कितनी है, नॉन शेड्यूल में कितनी है, ये सारी इंफॉर्मेशन है। आपके काम की जो जो इंफॉर्मेशन है ना उसको मैंने हाईलाइट कर रखा है, क्योंकि नोटिफिकेशन हमेशा बहुत बड़ा होता है, हमें सब कुछ नहीं पढ़ना होता, हमारे काम की जो इंफॉर्मेशन होती है हम वही पढ़ते हैं। तो आइए सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं, और वो बात होती है क्वालिफिकेशन की। हमेशा मैंने देखा है विद्यार्थी इस पॉइंट पे बहुत ज्यादा कंफ्यूज रहता है। मैं इसको जितना हो सके जूम भी कर लेता हूं ताकि आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक पॉइंट और जूम कर लेता हूं तो अच्छी तरीके से आपको बड़े-बड़े अक्षरों में ये अच्छे यहाँ पे नजर आ रहा होगा। बहुत ध्यान से देखना, अनिवार्य शैक्षणिक योग्यताएं क्या होती है सहायक सांख्यिकी अधिकारी की। सबसे पहले क्योंकि ये जो वैकेंसी है ये पीजी लेवल की वैकेंसी है, तो इस सबसे पहले ये ध्यान रखिए कि जिनका अभी बीकॉम हुआ है या बीएससी हुआ है या बीए हुआ है वो इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल नहीं है। आपका पोस्ट ग्रेजुएशन या तो चल रहा हो, आप फाइनल ईयर में हो या फाइनल सेमेस्टर आपका चल रहा हो, है ना, या फिर आपका आ, जो, जो है वो पोस्ट ग्रेजुएशन तो आपका मस्ट है, ये आपको चाहिए ही है। तो आइए एक बार पढ़ लेते हैं। हाँ, सेकंड जो कंडीशन मैं आपको बता रहा था कि पोस्ट ग्रेजुएशन या तो चल रहा हो या हो चुका हो, पहली बात, और दूसरा जो पोस्ट ग्रेजुएशन है उसमें आपका सेकंड डिवीजन होना चाहिए। ये दो कंडीशन सबसे बेसिक कंडीशन है इस रोड को पकड़ने के लिए। आइए एक बार रीड भी कर लेता हूं। At least a second class master degree, तो सेकंड क्लास मास्टर डिग्री आपके पास होनी चाहिए। अब जो मास्टर डिग्री करी है आपने, उस मास्टर डिग्री में आपका जो सब्जेक्ट है वो या तो मैथमेटिक्स होना चाहिए। अब साहब मैथमेटिक्स में मास्टर डिग्री करी है, इसका मतलब बात एमएससी की हो रही है। तो अगर आपने एमएससी मैथमेटिक्स कर रखा है, चल रहा है, फाइनल ईयर है या हो गया है, तो आप एलिजिबल है। दूसरा, आपने जो है वो पीजी कर रखा होगा स्टैटिस्टिक्स में, मतलब अगर आपने एमएससी स्टैटिस्टिक्स में भी कर रखी है ना तो भी आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। फिर उसके बाद में आपने पीजी कर रखा हो इकोनॉमिक्स में, पीजी इकोनॉमिक्स में कर रखा हो, इसका मतलब यहाँ जो बात हो रही है वो एमए की हो रही है, एमकॉम की नहीं हो रही है। बात यहाँ पे किसकी हो रही है कि कॉमर्स वालों के लिए अलग पार्ट यहाँ लिखा हुआ है। तो इकोनॉमिक्स में अगर आपने क्या कर रखा है, एमए कर रखी है, तो एमए में इकोनॉमिक्स आपके पीजी के सब्जेक्ट में आता है, एमएससी में आपके मैथमेटिक्स और स्टेट्स आपके सब्जेक्ट में अगर है तो आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है। या फिर तो बात साइंस वालों की हो गई है, बात आर्ट्स वालों की हो गई है, आर्ट्स वाले सारे एलिजिबल नहीं है, इकोनॉमिक्स वाले ही एलिजिबल हैं। और उसके बाद में यहाँ पे जो Eligibility है वो कॉमर्स की है। तो कॉमर्स में इन्होंने कोई स्पेसिफिक बात नहीं लिखी है, नहीं लिखी है इसका मतलब जिन्होंने एमकॉम किया हुआ है वो इस एग्जाम के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। राजस्थान में बात करते हैं तो राजस्थान में जो एमकॉम होती है वो अलग-अलग तीन स्ट्रीम में होती है, तीन विभागों में होती है। अकाउंट्स में एबीएसटी में अलग होती है, बिजनेस में के लिए बीएडीएम में अलग होती है और इकोनॉमिक्स में ईएफएम में अलग होती है। तीनों के लिए अलग-अलग होती है, पर तीनों आते हैं कॉमर्स में ही, आते हैं कॉमर्स में ही, तो सारे ही स्टूडेंट इसमें एलिजिबल जो है वो हो जाते हैं। या तो एमकॉम प्रीवियस आपकी फाइनल चल रही हो या खत्म हो चुकी हो, दोनों ही स्टूडेंट इसमें आ जाते हैं। ये पहली बात स्टूडेंट मैंने आपको बता दी है, ये सबसे इंपॉर्टेंट थी। चलो ठीक है, आगे आ जाओ। फिर आपके आगे और लिखा हुआ है master degree in any of the above subject, इनमें से कोई भी सब्जेक्ट में मास्टर डिग्री होनी चाहिए, विथ वन ईयर डिप्लोमा भी अगर आपने कर रखा होगा तो भी आप अवेलेबल हो। ठीक है, ये इतना काम का इंपॉर्टेंट नहीं था, एक ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में सेकंड पॉइंट जो लिखा हुआ है ना, अपने पॉइंट काम का एक ही पॉइंट है, बाकी कोई भी पॉइंट अपने काम का नहीं है। लिखा हुआ है ओ लेवल आपके पास में सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर नाइलाइट का कंप्यूटर सर्टिफिकेट आपके पास में होना चाहिए। पर ध्यान दो, ये जो सेकंड पॉइंट है इसमें और लिखा हुआ है, तो या तो ओ लेवल का सर्टिफिकेट हो या फिर नाइलाइट का सर्टिफिकेट हो या फिर वापस ओ लिखा हुआ है कोपा का सर्टिफिकेट हो या और लिखा हुआ है degree diploma certificate in computer science computer application आपके पास में होना चाहिए, या फिर और लिखा हुआ है आपके पास में सीनियर सेकेंडरी सर्टिफिकेट जो है वो आपके पास में होना चाहिए कंप्यूटर साइंस का, ये भी काम का नहीं है, या फिर कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग का आपके पास में पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूशन का होना चाहिए, ये भी काम का नहीं है। सिंपल सा लिखा हुआ है आरएससीआईटी, तो भैया आरएससीआईटी होना चाहिए। तो पहला वाला पॉइंट ध्यान रखो, पहले वाले पॉइंट के साथ में आरएससीआईटी है, है तो अच्छी बात है, नहीं है तो आज ही अप्लाई कर दो, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, फॉर्म तुम भर दोगे तो आरएससीआईटी की वजह से परेशानी नहीं आएगी। परेशानी केवल आपने जो पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखी है ना उसके बेस पे आने वाली है। ये मैंने बहुत साधारण शब्दों में आपको योग्यता यहां बता दी है, मुझे लगता है आपको चीजें समझ में अच्छे से आ चुकी होगी। क्लियर है? बाकी जो चीजें हैं वो अपने काम की नहीं है, सीधा मैं आगे बढ़ता हूं। अब थोड़ा सा मैं जूम आउट भी कर लेता हूं।
ये हो चुका है। फाइनल ईयर वालों के लिए क्या सिस्टम है, तो इन्होंने साफ साफ बोल दिया है कि अंतिम वर्ष की परीक्षा में अगर आप सम्मिलित हो चुके हो या सम्मिलित हो रहे हो तो भी आप इसके लिए जो है वो यहाँ पे एलिजिबल हो। लेकिन बस ये ध्यान रखना कि जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा आपकी मार्कशीट आपके हाथ में होनी चाहिए, इसके अलावा कुछ नहीं होगा। अब बात करते हैं कि सर सहायक सांख्यिकी अधिकारी आ, सर क्या इसमें सैलरी होगी? सैलरी ऐसी है जो आप सभी के लिए अनएक्सपेक्टेड सैलरी है। इसमें कितनी सैलरी है सर? तो पे मैट्रिक्स लेवल 11 के हिसाब से आपको सैलरी मिलने वाली है। पे ग्रेड बयालीस सौ, बयालीस सौ का पे ग्रेड बहुत बड़ा एक पे ग्रेड होता है, तो बयालीस सौ के पे ग्रेड के हिसाब से आपको सैलरी मिलने वाली है। बात करते हैं सर आयु क्या है, एज क्या है फॉर्म भरने की, तो Eligibility समझ में आ रही होगी आपको। एज कितनी है तो वही 1 जनवरी 2025 के हिसाब से आप चेक करना, 18 साल से लेकर 40 साल तक अगर आप हो तो आप इस एग्जाम का जो फॉर्म है वो भर सकते हो, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। बाकी इंफॉर्मेशन अपने काम की नहीं है। बात करते हैं परीक्षा का स्थान और माह क्या होगा। परीक्षा की डेट इन्होंने दे दी है, अक्टूबर 2025 इन्होंने डेट दी है, तो वो आपका एग्जाम जो है वो होने वाला है। परीक्षा की योजना और पाठ्यक्रम क्या होगा, योजना पाठ्यक्रम पे मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। वैसे इन जनरल आपको बता देता हूं कि आपका ये जो Syllabus है दो पार्ट में आपका एग्जाम होगा, दो पार्ट में जो एग्जाम होगा उसकी डिटेल ये रही आप सभी के सामने। तो क्या एग्जामिनेशन स्कीम रहेगी आपकी, पार्ट ए रहेगा, पार्ट बी रहेगा। पार्ट ए आपका जनरल नॉलेज का रहेगा जिसमें राजस्थान की जीके का रोल बड़ा महत्वपूर्ण है। 30 नंबर आपके यहां से आएंगे, 30 क्वेश्चन 30 नंबर, और आपको और इसके अलावा स्टैटिस्टिक्स, इकोनॉमिक्स और मैथमेटिक्स ये तीनों मिला के 70 क्वेश्चन 70 नंबर, और आपको कुल मिला के ये 100 क्वेश्चन 2 घंटे में करने हैं, है ना। उसके बाद बात करते हैं 100 क्वेश्चन आएंगे, 100 नंबर के नेगेटिव मार्किंग 1/3 आपकी होने वाली है। उसके बाद में मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है वो 100 में से कम से कम 40% लाने पड़ेंगे, पर फर्क नहीं पड़ता। संगणक में अभी 100 नंबर में से 74 की कट ऑफ गई थी, तो आप सोच के चल सकते हो कि 40, 50, 60% लाने से कुछ नहीं होगा, मेहनत जम के करनी पड़ेगी तभी जाके होगा। स्टैंडर्ड जो पेपर का रहेगा वो पीजी लेवल रहेगा, ऑब्वियसली रहना ही था क्योंकि इन्होंने क्वालिफिकेशन में भी पीजी ही बोली है। तो सब्जेक्ट नॉलेज में राजस्थान का जीके पूरा है, राजस्थान का जीके है तो राजस्थान की ज्योग्राफी है, आर्ट एंड कल्चर है, हिस्ट्री है, पॉलिटी है, करंट अफेयर्स है, ये सब आपका पार्ट 1 है। पार्ट 2 की बात करता हूं तो इसमें स्टैटिस्टिक्स है, स्टैटिस्टिक्स लगभग पूरी ही है, स्टार्टिंग से लेके एडवांस लेवल तक स्टैटिस्टिक्स आ जाती है। इकोनॉमिक्स में कुछ टॉपिक आपके यहाँ पे भारतीय अर्थव्यवस्था के हैं और कुछ टॉपिक आपके व्यष्टि अर्थव्यवस्था के हैं, माइक्रो इकोनॉमिक्स के हैं, जिसे हम एक अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। उसके बाद में राजस्थान की इकोनॉमी है, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स है और बेसिक ऑफ कंप्यूटर है। ये आपका Syllabus है जिसे हम लोग डिस्कशन करेंगे बाद में। तो Syllabus मैंने आपको बता दिया है। आवेदन की प्रक्रिया आप देख सकते हैं, 12 अगस्त से आवेदन शुरू हो गए थे और 10 सितंबर तक आवेदन चलने वाले हैं। तो क्योंकि मैं आज इस वीडियो को बना रहा हूं और आज तारीख जो है वो 24 अगस्त है गाइस, तो ध्यान रखिएगा आज 24 अगस्त है, इसका मतलब इसके फॉर्म अभी चल रहे हैं। जो भी स्टूडेंट लगता है जिनको कि हम एलिजिबल हैं, आप डेफिनेटली यहाँ पे आ, क्या कर सकते हैं, इसका फॉर्म जो है वो भर सकते हैं। बाकी इंफॉर्मेशन अपने काम की नहीं है तो उसे मैं नहीं पढ़ रहा हूं। ऑफिशियल नोटिफिकेशन के द्वारा ही आपको सारी चीजें बता रहा हूं ताकि आपको दिक्कत नहीं आए। मेरे हिसाब से सारी चीजें गाइस क्लियर हो चुकी होगी आप सभी को। तो जल्दी से बताइएगा ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा, और अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट है जो जुड़ना चाहता है हमारे साथ में, एनरोल हो जाइए हमारे साथ में। ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही बैच चलने वाला है। फर्स्ट ग्रेड कॉमर्स व्याख्याता का भी पेपर वन पेपर टू दोनों मिलेगा और सहायक सांख्यिकी अधिकारी में भी पेपर वन पेपर टू दोनों ही मिलेगा, ताकि आपको और कहीं भी जाने जाने के आने की आवश्यकता नहीं है। तो 26 तारीख को सुबह 9 बजे इस सेमिनार को जरूर अटेंड करो, बहुत ज्यादा बेनिफिशियल आप सभी के लिए होने वाला है। तो चलिए गाइस, फिलहाल के लिए ले रहा हूं मैं आप सभी से विदा। थैंक यू सो मच आप सभी का मेरे साथ में इस सेशन में जुड़ने के लिए। मिलता रहूंगा कुछ ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।